हे हेलो स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम बात करने हो ले आई सीयमे का मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट जो हर स्टुडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है फर्स्ट अपल आप सभी सी छोटा से रिक्वेस्ट अगर आप यूटूब चैनल पने हो तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंडू साइड में बेल आइकन अलब बाटने से प्रेस कर देना ताकि सीमे एक्जाम रिगारिंग कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट अनॉस्मेट या नोड्स आप मिस ना कर सके एंगर आपने अभी तक गरोन ओले टेलीग्रम चैनल नह सार चिमे फांडेषं जुलाइ टूइटी टूइटि में जो एक्जाम दे तो उसका रिजल्ड कब आने वाला है तो इस विडिए में उसी टौपिक पर डिसकर संग करने वाले कि सीमें फांडेशन का रिजल्ड कब आएगा है उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप अपना रिजल्ट कैसे चेक करेंगे यह बताऊंगा उसके बाद हम लाश में बताएंग चेक करेंगे कि सीमें फाउंडेशन जुलाई 2022 का रिजल्ट कब आने वाला है रिजल्ट चेक करने के लिए आपको आई सीया ईमे को उफिस़ल वेबसाइट पहताना स्टूडेंट वाले सेक्षन पे लिएक अग्जामिक करेंगे यहां पर दिख रहा होगा आपको बिडिक्सन और टीटीएंटी वेन फाउंडेशन और इग्जामिनेशन ठीक उसी तरीके आपको यहाँ पर दीखेगा जुलाई 2022 एफिर जून 2022 दिखेगा आपको और SIMPLY आपको one क्लिक करना होगा उसकी आपको हो जाएगा आपका Ref 표 अब बात करते हैं CMA Foundation का result का माने वाला है First of all student हम previous exam से अगर compare करते हैं तो बहुत जल्दी CMA Foundation का result आता है Because ये exam online हुआ है और कोई भी इसमें practical या फिर कुछ भी निये Only MCQ based exam है जो भी आपने click किया उसका answer आप बहुत जल्दी मिल जाता है अगर मैं expected date बताओ कि CMA Foundation का result कब तक आएगा 31st of July तक आप वेट करना अगर इसके पहले 31st of July के पहले-पहले CMA Foundation का result नहीं आया तो first week of August में आपका CMA Foundation का result आजाएगा Again बता रहो 31st के पहले result आया तो well and good आपके लिए golden opportunity भी हो जाएगा क्योंकि आप directly registration कर लेंगे CMA Inter में जो कि old syllabus होगा और आपके लिए काफी helpful होगा बत अगर result आता है आपका first week of August में तो थोड़ा से problem हो सकते है बत no need 31st July के पहले-पहले आपको आपका result दिखेगा नहीं तो first week of August में आपका result आपको ICMA इसी website पे release कर देगी जैसे ICMA को official update देती है result regarding ये channel आपको सबसे पहले update कर देगा उसके लिए अगर आप YouTube channel पने हो तो please channel को like, subscribe और जो साइड में बेल आइकान और बटन से प्रेस कर देना इनकेस आपके माइन में कोई भी doubt आता हो तो comment section में comment कर सकते है Thank you students